नमस्कार, मैं हूं अभिषेक चंद्रा और आप देख रहे हैं सिटी पोस्ट। आ, एक बात जो आज बड़ी खबर के रूप में बिहार से आ रही है वो ये है कि बिहार में आधिकारिक तौर पर और औपचारिक तौर पर भाजपा जो है अपने प्रचार अभियान की शुरुआत आज से कर रही है। जगत प्रकाश नड्डा जो कि अध्यक्ष हैं बीजेपी के, वो अभी अभी पटना पहुंचने वाले हैं। पटना में उनके कई कार्यक्रम हैं और औपचारिक और आधिकारिक तौर पर बिहार के गया से वो इस विधानसभा चुनाव के प्रचार के अभियान की शुरुआत करेंगे। गया में भी बड़ी संख्या में, बड़ी तादाद में लोग उनका इंतजार कर रहे हैं उनके उन्हें सुनने के लिए। हालांकि ये कोविड का समय है, कोविड के वक्त में किस तरीके से जो है वहाँ का डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन इन चीज़ों को संभालता है, मगर जो कार्यक्रम अभी फ़िलहाल हमारे सामने आ रहे हैं उसके तहत जो है पटना में उन्हें दो जगह जाना है, पटना के महावीर मंदिर में और साथ ही साथ जेपी को माल्यार्पण करने के लिए। पटना आने के फौरन बाद वो जो है गया का रुख करेंगे। गया में जो एक बड़ी संख्या में लोग हैं भाजपा का पक्ष सुनने के लिए मौजूद हैं। भाजपा एक औपचारिक और आधिकारिक तौर से आगाज कर रही है चुनाव अभियान का और इसके साथ ही जो सरगर्मियां हैं वो अब बढ़ने वाली है। देखना दिलचस्प होगा कि प्रचार में लेकर के क्या स्ट्रेटेजी होती है भाजपा का और जेडीयू का, क्योंकि जो जेडीयू के बड़े नेता हैं वो अपने उम्मीदवारों के लिए प्रचार कर रहे हैं और भाजपा के जो बड़े नेता हैं वो अपने उम्मीदवारों के लिए प्रचार कर रहे हैं। एनडीए का अलायंस बिहार में है, चार बड़ी पार्टियां हैं, चार पार्टियां हैं जो कि एनडीए के तहत बिहार में इस बार चुनाव लड़ रही हैं और साथ ही साथ जो है जिस तरीके से औपचारिक चुनाव अभियान का बीजेपी आज आगाज कर रही है उसके बाद कहीं ना कहीं और ज़्यादा राजनीतिक सरगर्मी जो है बिहार में देखने को मिलेगा। केवल इतना ही नहीं, अगर आप देखें तो जो बड़े बड़े नेता हैं, तमाम सांसद हैं जो दिल्ली की जो बीजेपी की नेशनल पॉलिटिक्स है वो कवर करते हैं, वो भी अब बिहार आ रहे हैं। बिहार में तीन फेज में अट्ठाईस तारीख से चुनाव शुरू होना है। अट्ठाईस के बाद दूसरा चरण जो है वो तीन तारीख को और तीसरा चरण सात तारीख को होना है, दस तारीख को काउंटिंग है। तो अगले कुछ हफ्ता जो है, है ये सप्ताह बिहार के लिए राजनीतिक हलकों के लिए बहुत महत्वपूर्ण होना है। देखना यह है कि जगत प्रकाश नड्डा आज क्या संदेश देते हैं और बिहार के वोटर उनकी बात को कितना सुनते हैं। Abhishek Chandra, City Post, Patna.